Hello guys, welcome back to my YouTube channel Trading with priyanka kashyap। अगर आप अपनी चार्ट एनालिसिस को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में आपको दिया हुआ। आप यहाँ देख सकते हैं कि मॉर्निंग में हमने आपको सभी इंडेक्सेस के इंपॉर्टेंट लेवल यहाँ पर सेंड कर दिए थे। Then Nifty में हमने फाइव मिनट में आपको hanging man candlestick pattern बताया था और आपको पता है कि आज मार्केट सिर्फ इस हैंगिंग मैन candlestick pattern के यहाँ से डाउन साइड थी निफ्टी हमारी। Then finnifty में हमने आपको evening star candlestick pattern बताया था और कहा था कि इसका लो ब्रेक होना ज़रूरी है, अगर हाई ब्रेक हुआ तो पैटर्न एक्टिव इनएक्टिवेट हमारा ये हो जाएगा और इसके लो के ब्रेक होने पर आपके यहाँ पर ट्रेड बनती थी और इसके जो कैंडल का था इसी का आपको यहाँ पर ऐसा लगाकर चलना था इस हाई का। banknifty में थर्टी मिनट में आपने आपको shooting star candlestick pattern बताया था, तो इस शूटिंग स्टार कैंडलस्टिक के पैटर्न के डाउन साइड ही यहाँ पर हमारी सारा दिन banknifty ने ट्रेड किया है। बट ओवरऑल आज सब इंडेक्सेस हमारे यहाँ पर कंसोलिडेट ही थी और इसी के बेसिस पर मैंने आपको एक पुट पोजीशन यहाँ पर दी थी, बट मार्केट सिर्फ ओवरऑल यहाँ पर कंसोलिडेट ही थी। Then आप यहाँ पर देख सकते हैं कि banknifty में हमारा फिर थर्टी मिनट में again morning star candlestick pattern था, बट मूवमेंट यहाँ पर बिल्कुल बिल्कुल स्लो था, जो ये forty six thousand seven hundred sixty five से लेकर फोर्टी सिक्स थाउजेंड यहाँ पर सिक्स हंड्रेड इसके बीच में ही मार्केट ने सारा दिन यहाँ पर ट्रेड किया है। इस सिक्स हंड्रेड के लेवल के डाउन साइड यहाँ पर हमारी थोड़ी मार्केट डाउन साइड ज़रूर आई थी, बट इतनी ज़्यादा वो यहाँ पर नहीं थी। अगेन वो यहीं से हमारी अप साइड मूव इसने दिया है। Then finnifty में एक सपोर्ट ट्रेंड लाइन हमने आपको बताई थी और आप देख सकते हैं कि मार्केट यहाँ पर जब इस सपोर्ट ट्रेंड लाइन का यहाँ पर हमारा अच्छे से ब्रेक हुआ था आफ्टर रिटेस्ट, यहाँ से मार्केट हमारी काफ़ी ज़्यादा अच्छी डाउन साइड थी, सिक्सटी पॉइंट वो डाउन साइड थी। यहाँ पर आप अपनी एक ट्रेड को बनाकर चल सकते थे, जीरो टू हीरो ट्रेड को, जो कि आपके लिए काफ़ी बेस्ट थी, क्योंकि यहाँ से जब मार्केट में सेलिंग आई थी तो काफ़ी ज़्यादा शार्प सेलिंग आई थी। तो ये जो कुछ भी मार्केट आवर्स के दौरान बनता है वो सब कुछ हम आपको अपडेट कर देते हैं। तो चलिए फिर अब ये देखते हैं कि कल आप banknifty में कैसे ट्रेड करके चलेंगे, क्योंकि कल banknifty की वीकली expiry है। सबसे पहले बात करेंगे इस banknifty के हम डेली टाइम फ्रेम के चार्ट की। तो डेली टाइम फ्रेम के चार्ट पर हमने आपको इस चैनल के बारे में बताया हुआ, अपनी लास्ट वीडियो में भी मैंने आपको इस चैनल के बारे में बताया था। आप अगर यहाँ पर ध्यान से देखें तो जो मार्केट जो है अगेन एंड अगेन इस फोर्टी सेवन थाउजेंड का ही अगेन एंड अगेन यहाँ पर रजिस्टेंस ले रही है। आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हमारा रजिस्टेंस है, मार्केट ने कितना ज़्यादा यहाँ पर हमारा रजिस्टेंस लिया है, होल्ड भी किया है इस लेवल पर। लेकिन मार्केट में यहीं से ही हमें सेलिंग देखने को मिल रही है और आप इन सभी डोजी कैंडल्स को देख रहे हैं कि मार्केट में कोई भी मूवमेंट नहीं है, सिर्फ मार्केट यहाँ पर टोटली कंसोलिडेशन की रेंज में यहाँ पर ट्रेड कर रही है। और आज भी देखें तो आपके यहाँ पर मार्केट में कोई भी मूवमेंट नहीं था, ओवरऑल सिर्फ कंसोलिडेट थी। हंड्रेड पॉइंट के बीच में ही यहाँ पर हमारा banknifty ने ट्रेड किया है। बट वीकली टाइम फ्रेम पर हमारा ये इतना अच्छा एक candlestick pattern ज़रूर बना है, जो कि हमारा हैमर candlestick pattern है। और आप देख सकते हैं कि ये सपोर्ट पर ही बना है, इसने इस ट्रेंड लाइन का यहाँ पर सपोर्ट लिया है। लेकिन यही है फोर्टी सेवन थाउजेंड का लेवल ब्रेक होना ज़रूरी है और मार्केट भी हमारी आज कंसोलिडेट थी, तो इस कंसोलिडेशन का कल को आपको बहुत अच्छा यहाँ से ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन आपको देखने को मिल सकता है कि अगर मार्केट में सेलिंग आती है तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर अच्छी सेलिंग आएगी, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन का ब्रेक होने के बाद 45,682 आपके लिए जो स्ट्रॉन्ग स्पॉट रहेगा। जब ये ब्रेक हुआ तो मार्केट में एक शार्प सेलिंग आपको देखने को मिलेगी। अगर अपसाइड ये 47,000 का लेवल हमारा ब्रेक हुआ तो अपसाइड के लिए भी आपको एक अच्छा मूव यहाँ पर देखने को मिलेगा, क्योंकि इस टाइम जो 47,000 पर कॉल राइटिंग हमारी सबसे ज़्यादा हुई है, तो जब ये लेवल का हमारा यहाँ से ब्रेक आउट होगा तो then आपको यहाँ पर एक अच्छा मूव देखने को मिलेगा। तो आप अपने चार्ट पर इस चैनल को ड्रॉ करके रख लीजिएगा। ये चैनल आपके लिए बहुत अच्छा वर्क कर रहा है ट्रेड लेने के लिए। इसका हाई ब्रेक होने पर यानी 47,000 का हाई ब्रेक होने पर आपको एक फास्ट मूव अपसाइड देखने को मिलेगा। लेकिन अगर मार्केट डाउन साइड भी आती है तो डाउन साइड पर हमारे कुछ यहाँ पर पास पास में ही सपोर्ट है जो आपके लिए थोड़ा हर्डल का काम करेंगे, तो यहाँ पर आप छोटे छोटे प्रॉफिट्स को अपना बुक करके चल सकते हैं। लेकिन ये जिस दिन ट्रेंड लाइन ब्रेक हुई तो then आपको एक शार्प सेलिंग डाउन साइड देखने को मिलेगी। अगर इसके फोर हार के टाइम फ्रेम की बात करें तो फोर हार के टाइम फ्रेम पर भी आप देख सकते हैं कि सिर्फ ये डोजी टाइप की कैंडल स्टिक हमारी यहाँ पर बनी हुई है। मार्केट में बिल्कुल भी मूवमेंट नहीं है, ना तो फर्स्ट सेशन में ही है और ना ही हमारा सेकंड सेशन में, सिर्फ डोजी टाइप्स की ही हमारी यहाँ पर ये कैंडल्स की फॉर्मेशन हो रही है। तो मार्केट में बिल्कुल भी यहाँ पर इस टाइम वॉल्यूम नहीं है सकते हैं। तो चलिए फिर अब ये देखते हैं कि कल आप यहाँ पर ट्रेड कैसे लेकर चलेंगे, आपके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस स्पॉट हमारे क्या निकल कर आएंगे। हमारे लिए जो फर्स्ट कल को रेजिस्टेंस निकल कर आएगा वो 46,684 का रहेगा, then 46,781 का रहेगा, then 46,900 का रहेगा, then 47,000। ये आपके लिए कल को हमारे इंपॉर्टेंट यहाँ पर रेजिस्टेंस निकल कर आएंगे। अगर सपोर्ट की बात करें तो हमारे लिए सपोर्ट रहेगा 46,564, then 46,487 का, then 46,319 का, then 46,195 का, then 46,098 का। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट कल को सपोर्ट निकल कर आएंगे। और आप खुद भी यहाँ पर देख सकते हैं कि आज मार्केट कितनी ज़्यादा कंसोलिडेट थी। इस कैंडल को देखें तो यहाँ पर ब्रेकआउट होने के बाद आप देख सकते हैं कि ये जो मार्केट में हमारी कैंडल डाउन साइड आई है तो ये evening star candlestick pattern के लो ब्रेक होने पर जो मार्केट हमारी डाउन साइड आई है, यहाँ पर सिर्फ आपका प्रीमियम डीके हुआ है, क्योंकि मार्केट में सिर्फ ये ट्वेंटी टू थर्टी पॉइंट थे, लेकिन मार्केट में यहाँ पर मूवमेंट नहीं था, क्योंकि जहाँ पर आपकी परफेक्ट एंट्री बनती वहाँ पर मार्केट सिर्फ ओवरऑल कंसोलिडेट थी, डीके वाली मार्केट थी, स्टॉप लॉस हिटिंग मार्केट थी। देन अगर आप यहाँ से की बात करें तो आप देख सकते हैं सिर्फ ये कैंडल अप साइड थी, देन अगेन ये यहाँ से डाउन साइड थी, फिर से ओवरऑल देखें तो कंसोलिडेट थी हमारी सिर्फ थर्टी पॉइंट के बीच में, देन एक मार्केट डाउन साइड थी, देन फिर से इसने इसे रिटेस्ट किया इस लेवल को और फिर से ये डाउन साइड थी। तो मार्केट में मूवमेंट नहीं है। अगर आप अंदर प्रीमियम चार्ट को जाकर देखें तो मार्केट में मूवमेंट यहाँ पर नहीं था।
तो कल को भी आपको अगर इस तरीके की मार्केट दिखे तो आपको यहाँ पर मार्केट में सिर्फ अपनी ट्रेड को अवॉइड करके चलना है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि आज यहाँ पर सपोर्ट लिया है, पहले भी ये हमारे लिए कितना स्ट्रॉन्ग हमारा सपोर्ट मार्केट में रह चुका है। इंपॉर्टेंट ये रेजिस्टेंस भी रह चुका है कि जब मार्केट ने इस लेवल पर यहाँ पर गई थी, इतनी अच्छी सेलिंग आने के बाद ये अपसाइड गई थी, देन अगेन यहीं से हमें सेलिंग देखने को मिली थी। फिर ये कितना बड़ा हमारा गैप था जो मार्केटिंग में हमारी एक फॉर्मेशन हुई थी और देन मार्केट में ये अपसाइड मूव था। उसके बाद की बात करें तो मार्केट सिर्फ कंसोलिडेट है। ये 15 मिनट की कैंडल्स आप देख सकते हैं कि सारी सिर्फ यहाँ पर कंसोलिडेट है, हमारी हंड्रेड टू नाइन्टी पॉइंट के बीच में ही कंसोलिडेट है और अंदर प्रीमियम में तो बिल्कुल ही ये 50 पॉइंट के बीच में कंसोलिडेशन रेंज हमारी बनी हुई है। तो कल को ये रेंज है जो ये सारी कंसोलिडेशन है, जिस भी साइड इस कंसोलिडेशन का ब्रेक मिलेगा हमें, देन हम यहाँ पर अपनी एंट्री को बनाकर चलेंगे। और डाउन साइड भी आप देखें तो अगेन आपके लिए कल को ये सपोर्ट के लेवल काम करने वाले हैं, ये भी आपका सपोर्ट रहेगा, फिर ये भी सपोर्ट रहेगा, ये ट्रेंड लाइन भी सपोर्ट है। तो यानी जब इस ट्रेंड लाइन का अच्छे से ब्रेक डाउन होगा देन ही हमें मार्केट में एक अच्छा मूव देखने को मिलेगा। वैसे तो मार्केट में जब भी सेलिंग आती है तो मार्केट में एक शार्प मूव आ जाता है डाउन साइड, लेकिन मार्केट डाउन साइड भी नहीं आ रही है, क्योंकि आप देखें तो यहाँ से सपोर्ट मार्केट ने लिया था, ये इतनी सेलिंग आने के बाद यहीं से अगेन मार्केट अपसाइड मूव गया है। और अभी हमने आपको बताया कि वीकली टाइम फ्रेम पे तो एक पैटर्न भी बना है, तो आपको कल अपसाइड के लिए अच्छी ट्रेड आपको मिल सकती है, बट आपका ये 47,000 का लेवल यहाँ से ब्रेकआउट होना ज़रूरी है। देन ये आपको ये जो सभी कॉल राइटिंग यहाँ पर हुई होगी वो सभी यहाँ से ट्रैप होंगे और यहाँ से अपसाइड फास्ट मूव के साथ मार्केट हमारी जाएगी। वैसे तो सब कुछ हम आपको अपने टेलीग्राम ग्रुप में अपडेट कर ही देंगे। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो please subscribe my YouTube channel और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you.